आप सभी को ये बात तो पता चल ही गई होगी कि यूपीएससी सिविल सर्विस 2025 की डेट आ चुकी है। कब फॉर्म आएगा, कब Notification मिलेगा, कब आपका एग्जाम होगा। तो आप जितने भी स्टूडेंट सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको ये बात पहले से पता होना चाहिए। उसी के अकॉर्डिंग आप टाइम टेबल बनाएंगे, उसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी करेंगे। तो चलिए देखते हैं 2025 में जितने भी स्टूडेंट एग्जाम देने वाले हैं वो इस चीज़ पर ध्यान दें। देखिए ये है यूपीएससी का कैलेंडर 2025 का कि कब कौन सा एग्जाम होगा। अगर आप किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग भी देख सकते हैं। बाकी हमारा फोकस है केवल सिविल सर्विस एग्जाम के ऊपर। तो यहाँ पर ये देखिए आठवें नंबर पे है सिविल सर्विस प्रिलिमिनरी एग्जाम 2025 2025, जिसमें कहा गया है कि आपको Notification 22 जनवरी को मिलेगा, 22 जनवरी 2025 को जनरली मिलेगा। अगर कोई दिक्कत होती है तभी है कि आपको कोई Notification ना मिले, पर जैसा यूपीएससी अपना डेट रखता है वैसे ही डेट पर वो अपना Notification फॉर्म सब कुछ जारी करता है। केवल कोविड नाइन्टीन एक ऐसा टाइम था जहां पर उसे अपने एग्जाम को और बाकी चीज़ें डिले करनी पड़ी थी। फॉर्म आएगा आपका 11 फरवरी 2025 को, तो Notification आपको 22 तारीख को मिल जाएगा जनवरी में 2025 में। 2025 में फरवरी 11 फरवरी को आपको फॉर्म भरने के लिए फॉर्म मिल जाएगा। इसके बाद 25 मई 2025 इस तारीख को आपका Prelims का एग्जाम होगा। अगर कोई दिक्कत नहीं होती, कोई बड़ी दिक्कत जिसकी वजह से एग्जाम पोस्टपोन करना पड़ता है, तो फिर आपका एग्जाम इसी डेट में होगा। आपको तो पता ही होगा कि Prelims एग्जाम एक ही दिन में कंप्लीट हो जाता है, इसीलिए वहां पर लिखा हुआ है वन डे। इसके साथ ये भी पता होगा कि सिविल सर्विस एग्जाम के साथ साथ फॉरेस्ट एग्जाम भी उसी दिन होता है, एक ही पेपर में दोनों एग्जाम कंप्लीट हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर बता दिया, ये देखो Indian forest service preliminary exam, तो यहाँ पर ये और ये, ये दोनों पेपर एक ही दिन में होंगे, एक साथ होंगे, एक ही पेपर को देना होता है। सिविल सर्विस मेंस 2025, तो मेंस एग्जाम कब होगा ये बता दिया गया है कि ये शुरू होगा 22 अगस्त 2025 से और इसमें 5 दिन लगने वाले हैं। यहाँ पर अलग-अलग डेट इसलिए नहीं बताई गई क्योंकि टाइम टेबल बाद में बनता है, डिसाइड किया जाता है कि कब कौन सा पेपर लेना है, तो इसलिए 5 दिन लगते हैं इस एग्जाम के लिए, लेकिन डेट तो अलग-अलग रहेंगी। हाँ ये है कि 22 अगस्त से स्टार्ट होगा, ये बता दिया गया है। इसके बाद इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की बात करते हैं, तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का मेंस एग्जाम कब होगा ये भी बता दिया गया है। जनरली आपका मेंस एग्जाम होगा नवंबर, 16 नवंबर 2025 को ये मेंस एग्जाम शुरू होगा और इसमें आपका 7 दिन लगेगा, 7 दिन का समय लिया जाएगा Indian forest service mains exam में। तो यहाँ पर हमने दो ही एग्जाम पर फोकस किया है, सिविल सर्विस एग्जाम और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जाम। बाकी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग कैलेंडर को देख सकते हैं।